हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे, अगर आपका किसी भी बैंक में अकाउंट है, सपोज that आपका एसबीआई में अकाउंट है और आपका अकाउंट जो है सही सलामत वर्क कर रहा है, आप सभी ट्रांजैक्शन जो है लेन देन सभी अपना देख रहे हैं, बैलेंस देख रहे हैं, पेमेंट निकाल रहे हैं, पेमेंट ट्रांसफर कर रहे हैं, सभी चीज़ आपका हो रहा है और अचानक जो है आपका जो है आपका अकाउंट जो है Hold हो जाता है। आपका अकाउंट से आप ना आप बैलेंस देख पाते हैं, ना कोई ट्रांजैक्शन कर पाते हैं, ना पैसे निकाल पाते हैं। तो किस कारण से होता है ऐसा मेरे साथ भी हुआ, तो मैं अपना एक्सपीरियंस जो है इस वीडियो में शेयर कर रहा हूँ कि आपका भी अगर अचानक अकाउंट जो है Hold हो जाता है, आप किसी तरह के ट्रांजैक्शन नहीं कर पाते हैं, अगर आप बैलेंस देख पा रहे हैं, बैलेंस देख लेते हैं और जो ट्रांजैक्शन है आप मनी ट्रांसफ़र का वो नहीं कर पा रहे हैं, अपने अकाउंट से पैसे नहीं निकाल पा रहे हैं, तो इस स्थिति में क्या होता है? तो देखिए यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे बैंक्स के रूल्स हैं कि यहाँ पे जो है वन ईयर या टू ईयर के बाद जो है आपका अकाउंट का केवाईसी करनी होती है। अगर आपका केवाईसी का पीरियड एक्सपायर हो जाती है तो इस वजह से आपका जो है अकाउंट यहाँ पे Hold कर दी जाती है। तो इस स्थिति में हम क्या करेंगे, कैसे जो है हमारा जो अकाउंट Hold हो जाता है, Inactive हो जाता है, उसको हम एक्टिव करवाएंगे। पूरी प्रोसेस इस वीडियो में कवर कर रहे हैं। तो पहले देखिए, आपका अगर अकाउंट Hold हो जाता है, आपका अकाउंट जो है Inactive हो जाता है, तो उस स्थिति में आपको करना क्या है, पहले आप अपना आपका आधार कार्ड, आपका बैंक का पासबुक और आपका पैन कार्ड, तीनों को जो है फोटोकॉपी करा लेना है। अपना का आधार कार्ड, बैंक का पासबुक और पैन कार्ड, तीनों को फोटोकॉपी निकालकर साथ में एक फोटो भी आप ले लेंगे। लेने जाने के बाद एक आपको बैंक में जाना है, बैंक के काउंटर पे आपको मिलना है, जो फॉर्म वॉर्म रखती हैं वहाँ पे आपको जाना है और एक केवाईसी फॉर्म होता है वो आपको मांगनी है। केवाईसी फॉर्म आप जो है काउंटर से मांग लेंगे। वो केवाईसी में आपका पूरी डिटेल्स जो है, केवाईसी फॉर्म जो होता है उसमें आपका नाम, father name, mother name, date of birth, address और पूरा permanent address, mobile number, email ID और सिग्नेचर करने का वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। एक फ़ोटो चिपकाने का भी ऑप्शन आपको वहाँ पे मिलेंगी। वो सारी डिटेल्स जो है आपको फिल करनी है और फिल करने के बाद जो है अपना आधार कार्ड का फोटोकॉपी, पैन कार्ड का फोटोकॉपी, पासबुक का फोटोकॉपी और फॉर्म, चारों को आप अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद काउंटर पे आप जाएंगे, केवाईसी एक जो है केवाईसी काउंटर एक लगा होता है, वहाँ पे जाएंगे, वो फॉर्म आप देंगे, वहाँ से वो जो है केवाईसी पूरे डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करते हैं, वहाँ पे कंफर्मेशन करते हैं। कंफर्म होने के बाद सभी ओके पाए जाने पे फिर आपका जो है अकाउंट को एक्टिव कर दी जाती हैं।
तो आप घबराएं नहीं, अगर आपके साथ भी अगर अकाउंट्स की प्रॉब्लम होती है, अगर आप अकाउंट से जो है आप ट्रांजेक्शन नहीं कर पा रहे हैं, पैसे विड्रॉल नहीं कर पा रहे हैं, बैलेंस नहीं देख पा रहे हैं, तो इस स्थिति में आपको इतनी सारी जो प्रोसेस है वो करनी होती है। इसके लिए एक और हम बता देते हैं ऑप्शन, आप पहले जो है टोल फ्री जो नंबर होते हैं बैंक्स के, उस पर आपको कांटेक्ट करना है, कॉल करना है और कॉल करके अपनी पूरी जानकारी लेने हैं कि किस कारण से जो है आपका जो है अकाउंट Hold हुई है। तो हर बैंक का जो है टोल फ्री नंबर अलग-अलग होती हैं, वो आप नेट से पता कर सकते हैं। जैसे गूगल में आप टाइप करेंगे S B I net banking, S B I, S B I bank customer care number, तो यहाँ पे आपको नंबर मिल जाएगा। देखिए टोल फ्री नंबर यहाँ पे आ गया। इसी तरह के पीएनबी का भी देखना चाहते हैं, यूनियन का देखना चाहते हैं, किसी बैंक का आप सर्च मारेंगे गूगल पे तो आपका टोल फ्री नंबर यहाँ पे आ जाएगा। उस पर आप कॉल करके वो आपसे अकाउंट डिटेल्स मारेंगे, मांगेंगे और पूरी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद आपको जो भी समस्या रहेंगी वो आपको बता देंगे। अगर केवाईसी की प्रॉब्लम्स है तो केवाईसी की, और अदर प्रॉब्लम्स है तो वो भी आपको सजेस्ट कर देंगे। और जैसे वो सजेस्ट करते हैं उसी के अनुसार से आप प्रोसेस फॉलो करेंगे और उसके बाद आपकी जो है प्रॉब्लम की समस्या आपको मिल जाएगी। तो ये होता है दोस्तों पूरी प्रोसेस। I hope ये प्रोसेस, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो ये आप प्रोसेस फॉलो कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट जो है सॉल्यूशन मिल जाएंगी। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए। अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। अगर और तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय hind.